नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के 300 थानों में महिला हेल्प डेस्क खुलेगा, सीआईडी एसपी के नेतृत्व में बनी टीम। राज्य में महिला हिंसा व उससे जुड़े मामलों में पुलिस बेहतर तरीके से निपटे, इसके लिए राज्य के अधिकांश शहरी थानों में महिला हेल्प डेस्क खोला जाएगा। राजधानी के सभी थानों के साथ साथ राज्य के 300 थानों में पहले चरण में महिला हेल्प डेस्क खोलने की योजना राज्य पुलिस मुख्यालय ने बनाई है। बता दें, केंद्र सरकार के निर्भया फंड की योजना से थानों में महिला हेल्प डेस्क का निर्माण होगा। राज्य के थानों में महिला हेल्प डेस्क सुचारू रूप से चलाने के लिए 300 टैबलेट की खरीद की जाएगी। राज्य के एडीजी सीआईडी प्रशांत सिंह ने लैपटॉप की खरीदारी के लिए एक तकनीक समिति का गठन किया है। तकनीकी समिति के अध्यक्ष सीआईडी एसपी कार्तिक एस हैं, जबकि टीम में सदस्य के तौर पर डीएसपी सीआईडी महेंद्र सिंह मुंडा हैं। बता दें, सीआईडी के अधिकारियों के मुताबिक राज्य के 300 थानों का चयन किया जा चुका है। टैबलेट व अन्य जरूरी संसाधनों की खरीद के लिए फरवरी माह तक महिला हेल्पलाइन खोल दिया जाएगा। झारखंड मौसम विभाग 15 जनवरी तक राज्य में बारिश के आसार। साइक्लोनिक सर्कुलेशन के प्रभाव से रविवार को झारखंड के उत्तर पश्चिम भाग के पलामू प्रमंडल में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। इसके साथ ही समीपवर्ती मध्य भाग में राजधानी रांची समेत अन्य इलाके में शाम की हल्की बारिश हुई। बता दें, राज्य के उत्तरी और मध्य भाग में सोमवार को कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी और इस दौरान मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ ओलावृष्टि भी हो सकती है। 11 जनवरी से लेकर 15 जनवरी तक राज्य में कई स्थानों पर हल्की बारिश के आसार हैं। इससे पूर्व राजस्थान में बना साइक्लोनिक सर्कुलेशन का झारखंड में उत्तर पश्चिम भाग से प्रवेश हुआ है। झारखंड में रविवार को चौंतीस सौ चौवालीस नए संक्रमित मिले, छह मरीज की मौत। झारखंड में कोरोना की रफ्तार में धीरे धीरे ब्रेक लगने लगा है, जो अच्छी खबर है। बता दें, रविवार को राज्य में चौंतीस सौ चौवालीस नए कोरोना संक्रमित मिले हैं, जबकि 8 जनवरी को राज्य में पाँच हजार इक्यासी कोरोना संक्रमित मिले थे। बता दें, रविवार को 1208 लोगों ने कोरोना को मात भी दी है। इस दौरान छह लोगों की जान कोरोना संक्रमण से गई है। बता दें, वर्तमान में राज्य में एक्टिव केस की संख्या तेईस हजार तीन सौ अट्ठाईस है। रविवार यानी 9 जनवरी 2022 को राज्य में कोरोना के चौंतीस सौ चौवालीस नए संक्रमित मिले। इसमें सबसे अधिक ग्यारह सौ तैंतालीस कोरोना संक्रमित रांची में मिले हैं। उसके बाद पूर्वी सिंहभूम में 542, रामगढ़ में 232 मिले हैं। झारखंड में मिले मरीज इस प्रकार हैं: बोकारो एक सौ छियासी, चतरा तिहत्तर, देवघर एक सौ पैंतीस, धनबाद एक सौ निन्यानवे, दुमका चालीस, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ बयालीस, गढ़वा छियालीस, गिरिडीह चौबीस, गोड्डा उनचास, गुमला सत्रह, हजारीबाग बानवे, जामताड़ा सोलह, खूंटी तिहत्तर, कोडरमा छियासी, लातेहार पाँच, लोहरदगा बयालीस, पाकुड़ बारह, पलामू एक सौ उनतीस, रामगढ़ दो सौ बत्तीस, रांची ग्यारह सौ तैंतालीस, साहेबगंज चौहत्तर, सरायकेला इकतीस, सिमडेगा अंठावन, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ चालीस मरीज मिले हैं।
सैनिक स्कूल प्रवेश परीक्षा के दौरान 21 छात्र मिले कोरोना संक्रमित। तेजी से फैलते कोरोना महामारी के बीच रविवार को धनबाद स्थित बैंक मोड़ के गुरु गोविंद सिंह पब्लिक स्कूल में नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की ओर से पूर्व निर्धारित ऑल इंडिया सैनिक स्कूल प्रवेश परीक्षा के दौरान 21 बच्चे कोरोना संक्रमित मिले हैं। बता दें, दो पाली में हुई परीक्षा में छठी कक्षा के 18 और नौवीं के तीन छात्र संक्रमित मिले। इन छात्रों ने अलग आइसोलेट हाउस में बैठकर परीक्षा दी। बाद में जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग की टीम ने उनके अभिभावकों से अंडरटेकिंग लेकर उनके सुपुर्द कर दिए। झारखंड के रांची, लातेहार, रामगढ़, कोडरमा, देवघर में कोरोना संक्रमित दर 10 प्रतिशत से अधिक। झारखंड के पाँच जिले में कोरोना की संक्रमण दर 10 प्रतिशत से अधिक हो गई है। बता दें, दो से आठ जनवरी के सप्ताह में देश के 100 जिलों में संक्रमण दर 10 प्रतिशत से अधिक हो गई है, जिसमें पाँच झारखंड के हैं। इसमें रांची, लातेहार, रामगढ़, कोडरमा तथा देवघर शामिल है। बता दें, इन जिलों में प्रत्येक 100 लोगों की जांच में 10 से अधिक संक्रमित पाए जा रहे हैं। अन्य जिलों में संक्रमण दर इससे कम है। जनवरी से पहले सिर्फ कोडरमा जिला में संक्रमण दर 10 प्रतिशत से अधिक थी। इधर रविवार को भी राज्य के विभिन्न जिलों में बड़ी संख्या में कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। कोरोना संक्रमित होने वालों में 80 प्रतिशत से अधिक मरीजों की उम्र 30 से 50 वर्ष के बीच। कोरोना की तीसरी लहर की आशंका में यह संभावना जताई जा रही थी कि इस बार बच्चे अधिक प्रभावित होंगे, लेकिन वर्तमान लहर में अब तक के संक्रमण में सबसे अधिक 30 से 50 वर्ष के लोग संक्रमित हुए हैं। बता दें, अभी तक बहुत कम संख्या में बच्चों के संक्रमण होने की बात सामने आई है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के अनुसार कुल संक्रमितों में लगभग 80 प्रतिशत तीस से 50 वर्ष आयु के हैं, वहीं पाँच प्रतिशत पचास से ऊपर तथा पाँच प्रतिशत तीस वर्ष से कम आयु के किशोर या बच्चे हैं। झामुमो स्थापना दिवस के आयोजन पर पड़ सकता है कोरोना का असर। कोरोना की तीसरी लहर से राज्य में राजनीतिक गतिविधियों पर असर पड़ सकता है। बता दें, पिछले वर्ष भी इसका व्यापक प्रभाव पड़ा था। राज्य में सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा का स्थापना दिवस समारोह भी इसकी जद में आ सकता है। बता दें, हर वर्ष दो फरवरी को मोर्चा का स्थापना दिवस समारोह का आयोजन उप राजधानी दुमका के गांधी मैदान में होता है। इस दौरान शहर में जुलूस भी निकाला जाता है, जिसकी अगुवाई खुद झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष सह मुख्यमंत्री Hemant Soren करते हैं। बता दें, इस दौरान झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन तमाम शीर्ष नेताओं का जमावड़ा दुमका में होता है। सोमवार से झारखंड के सभी जिलों में लगेगा बूस्टर डोज। झारखंड में भी सोमवार से health care workers, frontline workers तथा 60 वर्ष से अधिक आयु के बीमार बुजुर्गों का बूस्टर अर्थात प्री कॉस्ट डोज का टीकाकरण शुरू होगा। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। बता दें, लगभग 12 लाख लोगों को निर्धारित समय पर बूस्टर डोज लगनी है, जिसका बूस्टर डोज लेने का समय आ गया है। उन्हें 8 जनवरी से मैसेज भेजकर सूचित किया जा रहा है।
बता दें, जिन लोगों को दूसरी डोज की वैक्सीन लिए नौ माह अर्थात चौंतीस सप्ताह हो चुका है, वे बूस्टर डोज ले सकेंगे। बूस्टर डोज लेने के लिए पहली या दूसरी डोज की तरह निबंधन कराने की आवश्यकता नहीं है। बता दें, जिन लोगों को बूस्टर डोज का टीका लगवाने हैं, वे ऑनलाइन अपॉइंटमेंट के साथ साथ वे सीधे किसी भी कोविड टीकाकरण केंद्र पर जाकर टीका लगवा सकते हैं। झारखंड में रविवार को कोरोना के चौंतीस सौ चौवालीस नए मरीज मिले, जबकि बारह सौ आठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं और छह की मौत हुई है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तेईस हजार तीन सौ इकतीस है। भारत में एक लाख छिहत्तर हजार एक सौ इक्कीस नए मरीज मिले हैं, जबकि छियालीस हजार चार सौ पाँच मरीज स्वस्थ हुए, वहीं एक सौ छब्बीस की मौत हुई। बता दें, भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सात लाख तेईस हजार नौ सौ अंठानवे है। टीकाकरण पर बड़ा फैसला, कोवैक्सीन, कोविशील्ड और स्पुतनिक अब बारह माह बाद होंगे एक्सपायर। केंद्र सरकार के निर्देश पर कोरोना वायरस से लड़ने के लिए दी जाने वाली कोविड वैक्सीन की एक्सपायरी डेट बढ़ा दी गई है। बता दें, वैक्सीन की एक्सपायरी को लेकर central drugs standard control organisation ने पत्र जारी कर बताया कि पिछले वर्ष अक्टूबर के एक्सपायरी डेट वाली वैक्सीन के एक्सपायर होने की तिथि नौ से बारह माह तक के लिए बढ़ा दिया गया है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के सूत्रों के अनुसार वैक्सीन निर्माता कंपनियों से उच्च स्तरीय विमर्श के बाद एक्सपायरी डेट को आगे बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। पश्चिमी सिंहभूम में भाकपा माओवादी मिसिर बेसरा के दस्ते से पुलिस की भीषण मुठभेड़। पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोइलकेरा प्रखंड के झिलरुआ में हुए चार जनवरी को पूर्व विधायक गुरुचरण नायक पर हुई नक्सली हमले में शहीद हुए दो अंगरक्षकों की शहादत का बदला लेने के लिए पुलिस ने सक्रियता बढ़ा दी है। बता दें, इस क्रम में पुलिस अधीक्षक अजय लिंडा को रविवार को सूचना मिली थी कि पश्चिम सिंहभूम जिला अंतर्गत टोंटो थाना के क्षेत्र में प्रतिबंधित संगठन भाकपा माओवादी के पोलित ब्यूरो मिसिर बेसरा एवं उसके दस्ते के सदस्य भ्रमणशील हैं। उक्त सूचना के आधार पर कोबरा, सीआरपीएफ एवं चाईबासा जिला पुलिस की ओर से रविवार के सुबह से सर्च अभियान चलाया गया। बता दें, सर्च अभियान के दौरान रविवार को दोपहर करीब साढ़े बारह बजे टोंटो थाना क्षेत्र के तुम्बाहाका में एक करोड़ के इनामी नक्सली मिसिर बेसरा के दस्ता ने कोबरा बटालियन की टीम को लक्षित कर फायरिंग शुरू कर दी। बकाया वेतन को लेकर एचईसी कर्मियों का आक्रोश बढ़ा, आज मुख्यालय घेराव। बकाया वेतन भुगतान की मांग को लेकर एचईसी कामगार सोमवार की सुबह आठ बजे से एचईसी मुख्यालय के घेराव करेंगे और मुख्यालय में तालाबंदी करेंगे। बता दें, मुख्यालय में किसी भी अधिकारी को जाने नहीं देंगे। कामगारों के आंदोलन में एचईसी कॉलोनी के लोग और कई संगठन भी शामिल होंगे। बता दें, एचईसी बचाओ मजदूर जनसंघर्ष समिति ने इसे सफल बनाने के लिए रविवार को सेक्टर तीन गोल चक्कर में बैठक की। बैठक में आंदोलन को सफल बनाने का निर्णय लिया गया।
भाजपा ओबीसी मोर्चा ने 27 प्रतिशत आरक्षण मांगा। भाजपा पिछड़ा वर्ग मोर्चा की कार्य समिति की बैठक गामा सिंह समृद्धि सभागार रातू रोड में हुई। बैठक को संबोधित करते हुए रांची के विधायक सीपी सिंह ने कहा कि राज्य में ओबीसी की संख्या 50 प्रतिशत से अधिक है। यहाँ संख्या इक्यावन हो सकती है, किंतु उनचास नहीं। इसलिए राज्य सरकार को अविलंब पिछड़ा समाज को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देना चाहिए। बता दें, मेयर डॉक्टर आशा लकड़ा ने कहा कि राज्य में अराजकता का माहौल व्याप्त है। सरकार मॉब लिंचिंग को रोक पाने में असमर्थ है। सिमडेगा में संजू प्रधान की हत्या की जांच राज्य सरकार को जल्द करनी चाहिए और पीड़ित परिवार को न्याय दिलाना चाहिए। धनबाद मंडल कारा में बंद झरिया के पूर्व एमएलए संजीव समेत ग्यारह बंदी आइसोलेट। धनबाद मंडल कारा में बंद झरिया के पूर्व विधायक संजीव सिंह समेत ग्यारह बंदियों को आइसोलेट कर दिया गया है। सोमवार को उनकी कोविड जांच होगी। बता दें, पूर्व डिप्टी मेयर नीरज सिंह समेत चार लोगों की हत्या मामले में जेल में बंद संजीव सिंह कोरोना पॉजिटिव होने की चर्चा रविवार की सुबह से हो रही थी। उनके समर्थक चिंतित थे। जेल के अंदर रूटीन जांच में बताया गया कि संजीव सिंह को जुकाम और हल्की खांसी है। इसके बाद उन्हें आइसोलेट कर दिया गया है। ऐतिहासिक स्थल डोम्बारी बुरु प्रेरणा का केंद्र दी गई श्रद्धांजलि। खूंटी जिला अंतर्गत डोम्बारी बुरु का ऐतिहासिक स्थल भगवान बिरसा मुंडा की रणभूमि, कर्मभूमि और वीरभूमि है। बता दें, यहाँ हर साल 9 जनवरी को शहीदों को श्रद्धांजलि दी जाती है। अंग्रेजों के जुल्म के खिलाफ भगवान बिरसा मुंडा ने यहाँ से उलगुलान का ऐलान किया था। भारी संख्या में यहाँ लोगों ने अपनी आहुति दी है। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने भगवान बिरसा मुंडा सहित अन्य शहीदों को श्रद्धांजलि दिए। बता दें, इस मौके पर केंद्रीय मंत्री श्री मुंडा ने कहा कि डोम्बारी बुरु आस्था का केंद्र है। भगवान बिरसा मुंडा के जन्मदिन के अवसर पर भारत सरकार द्वारा प्रत्येक वर्ष जनजातीय गौरव दिवस मनाने का निर्णय लिया है। रेलवे का बड़ा फैसला, 10 जनवरी से सर्कुलर जर्नी टिकट की बुकिंग शुरू। यात्रीगण ध्यान दें, अगर लंबी यात्रा पर जा रहे हैं और आपको अलग अलग स्टेशनों से ट्रेन पकड़नी है तो आप सर्कुलर जर्नी टिकट बुक करा सकते हैं। इससे न केवल समय की बचत होगी, बल्कि इस टिकट का किराया भी दूसरे टिकट की तुलना काफ़ी कम होगा। बता दें, भारतीय रेलवे ने 10 जनवरी 2022 से सर्कुलर जर्नी टिकट फिर से बुक करने की इजाज़त दे दी है। 10 जनवरी 22 से आप बेधड़क सर्कुलर जर्नी टिकट कटा सकते हैं। रेलवे बोर्ड की मंजूरी के बाद सभी रेल मंडलों को इस बाबत सूचना भेज दी गई है। मुख्यमंत्री आवास में Hemant Soren से नहीं होगी सीधी मुलाकात, नोटिस जारी। मुख्यमंत्री आवास के 16 कर्मचारियों की कोरोना रिपोर्ट रविवार को पॉजिटिव निकली है। बता दें, इन 16 संक्रमित कर्मचारियों के बाद दो दिनों के भीतर मुख्यमंत्री आवास में कुल 21 लोग संक्रमित हो चुके।
बता दें, मुख्यमंत्री आवास से कुल बासठ कर्मचारियों का सैंपल जांच के लिए शनिवार को लिया गया था। मुख्यमंत्री आवास में इतनी बड़ी संख्या में कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद मुख्यमंत्री Hemant Soren से मुलाकात पर तत्काल पाबंदी लगा दी गई है। फिलहाल किसी को भी मुख्यमंत्री Hemant Soren से सीधी मुलाकात नहीं करने का आदेश दिया गया। बता दें, यहाँ आने वाले लोगों को आवेदन के माध्यम से अपनी बात रखने को कहा गया है। इस संबंध में मुख्यमंत्री आवास में बाकायदा नोटिस भी लगा दिया गया है। बिना मास्क वाले यात्रियों को नहीं बैठाए ऑटो में महासंघ। झारखंड प्रदेश डीजल ऑटो चालक महासंघ की बैठक रविवार को हुई। इस बैठक में सभी चालकों से आग्रह किया गया कि वे बिना मास्क वाले यात्रियों को ऑटो में नहीं बैठाए। साथ ही संघ ने चालकों से यह भी अनुरोध किया है कि वे खुद भी मास्क पहनकर गाड़ी चलाएं। बैठक में प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष नागेंद्र उपस्थित थे। कंटाटोली फ्लाई ओवर निर्माण के लिए जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया शुरू। राजधानी में योगदा सत्संग आश्रम बहु बाजार से कंटाटोली चौक होते हुए शांतिनगर कोकर तक बनने वाले फ्लाई ओवर के लिए जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें, बहु बाजार से योगदा सत्संग की ओर करीब एक पॉइंट चार तीन एकड़ जमीन का अधिग्रहण किया जा रहा है। इसके लिए सत्ताईस प्लॉट चिन्हित किए गए हैं, जिसमें आठ प्लॉट रांची नगर निगम के हैं। इसमें करीब बीस डिसमिल जमीन निगम की है। टाटा नगर जम्मू तवी व संबलपुर एक्सप्रेस का पुरी तक होगा विस्तार। उड़ीसा के सांसद की मांग पर टाटा नगर जम्मू तवी और संबलपुर जम्मू तवी का भुवनेश्वर पुरी तक विस्तार हो सकता है। इसको लेकर रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने संकेत दे दिए हैं। उम्मीद है कि कुहासा का प्रभाव समाप्त होने के बाद इसकी प्रक्रिया प्रारंभ कर दी जाएगी। साथ ही अप्रैल से मई तक टाटा जम्मू तवी और संबलपुर जम्मू तवी में पुरानी परंपरागत कोच को हटाकर एलएचबी कोच जोड़ा जाएगा। CBSE 10th 12th term one परीक्षा परिणाम अगले सप्ताह। सीबीएसई बोर्ड की दसवीं और बारहवीं के टर्म वन की परीक्षा का परिणाम अगले सप्ताह तक जारी किया जा सकता है। बता दें, कुछ सीबीएसई स्कूल के शिक्षकों के अनुसार 15 जनवरी को रिजल्ट जारी किया जा सकता है। बोर्ड की ओर से स्कूलों को बताया गया है कि परिणाम जारी करने को लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। पूर्व में जनवरी के पहले सप्ताह में परिणाम घोषित करने की बात कही गई थी, लेकिन कोरोना की तीसरी लहर में बढ़ते मामलों को देखते हुए काम प्रभावित हुआ, इसलिए रिजल्ट अब अगले सप्ताह जारी करने की तैयारी की जा रही है। हालांकि इस संबंध में बोर्ड की ओर से कोई आधिकारिक घोषणा अभी तक नहीं की गई है। होम आइसोलेशन में रह रहे मरीजों के घर जाकर डॉक्टर देंगे सेवा। रांची में कोरोना ग्राफ में तेजी से इजाफा हो रहा है, लेकिन ज़्यादातर संक्रमित मरीज अपने घरों में आइसोलेट हैं। इसको देखते हुए जिला प्रशासन ने उन्हें चिकित्सकीय सुविधा घर पर ही देने की योजना बनाई है। बता दें, अब रांची में होम आइसोलेशन में रहने वाले कोविड नाइन्टीन मरीजों की स्वास्थ्य जांच के लिए डॉक्टर उनके घर तक पहुंचेंगे। डीसी छवि रंजन के निर्देश पर जिले के सभी इंसिडेंट कमांडर के साथ दो दो डॉक्टर को जोड़ा गया है।
झारखंड पीसीएस मुख्य परीक्षा 28 जनवरी से। झारखंड लोक सेवा आयोग के combined civil service main exam 2021 की तिथि घोषित कर दी गई है। बता दें, नोटिस के अनुसार JPSC combined civil service main exam का आयोजन 28 जनवरी और 30 जनवरी को किया जाएगा। उम्मीदवार सिविल सेवा मुख्य परीक्षा की तिथि के साथ अन्य जानकारी के लिए जेपीएससी की वेबसाइट jpsc.gov.in पर विजिट कर सकते हैं। झारखंड की बेरोजगारी दर बढ़ी। झारखंड की बेरोजगारी दर 2021 के दिसंबर माह में 17.3 फीसदी हो गई है। बता दें, यह पिछले पाँच साल के दिसंबर माह की बेरोजगारी दर में सबसे अधिक है। साल 2016 के दिसंबर में राज्य की बेरोजगारी दर सबसे न्यूनतम एक पॉइंट नौ फीसदी थी। बता दें, centre for monitoring Indian economy private limited से जारी आंकड़ों के अनुसार बेरोजगारी दर के मामले में झारखंड देश में तीसरे पायदान पर है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.